लखनऊ के धरना स्थल इको गार्डन में 1 दिसंबर को शिवसेना के कार्यकर्ताओं ने प्रदेश की सरकार के खिलाफ जोरदार प्रदर्शन किया। यह प्रदर्शन आठ सूत्रीय मांगों को लेकर किया गया। राजभवन का घेराव करने की मंशा बना चुकी शिवसेना को पुलिस बल ने नियंत्रित किया।
शिवसेना ने प्रदेश की योगी सरकार के खिलाफ जोरदार प्रदर्शन किया। यह प्रदर्शन शिवसेना ने अपनी आठ सूत्री मांगों को लेकर किया। राजधानी धरना स्थल इको गार्डन में सुबह से ही शिवसेना के कार्यकर्ता इकट्ठे हुए और अपनी मांगों के समर्थन में जोरदार प्रदर्शन करने लगे। शिवसेना ने पहले ही प्रदर्शन का ऐलान किया था। इसके साथ ही शिवसेना ने राजभवन का घेराव करने का ऐलान किया था, लेकिन पुलिस प्रशासन ने दबाव डालकर राजभवन घेराव करने के लिए शिवसेना को निकलने नहीं दिया। प्रदेश में बढ़ते अपराध और बिगड़ती कानून व्यवस्था को लेकर शिवसेना ने उत्तर प्रदेश की योगी सरकार को जमकर घेरा। शिवसेना के प्रदेश प्रमुख अनिल सिंह ने बिगड़ती कानून व्यवस्था को लेकर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को जिम्मेदार ठहराया। अनिल सिंह ने कहा कि उत्तर प्रदेश में हत्याओं पर लगाम लगाने में योगी सरकार पूरी तरह से फेल है। शिवसेना के धरने में प्रदेश के विभिन्न जिलों के कार्यकर्ता शामिल हुए।
आज इको गार्डन में उत्तर प्रदेश के शिव सैनिकों का धरना था। जिस प्रकार बहन बेटियों की असमत उत्तर प्रदेश में तार तार की जा रही है और महामहिम की खामोशी और चुप्पी पर मुझको विवश करना पड़ा कि यहाँ पर आंदोलन धरना की आवश्यकता है, अपने हक और अधिकारों को मांगने की लड़ाई की आवश्यकता है। आज हम लोगों ने धरना रखा। जिस प्रकार किसान हमारे एमएसपी के लिए, समर्थन मूल्य के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं और जो धान की खरीद और तौल नहीं हो रही है, ये कहीं ना कहीं किसानों के साथ सरकार का रवैया बहुत ही ये दुखदाई है। जिस प्रकार भारतीय जनता पार्टी हिंदुत्व का वोट लेकर आई और हिंदुओं को छला जा रहा है, ठगा जा रहा है, किस प्रकार बेरोजगारी की जो मार से लोग झेल रहे हैं, मैनचेस्टर कहीं जाने वाले कानपुर में उद्योग धंधे बंद हो गए हैं, तो प्रायः जो हत्या, लूट, डकैती, बलात्कार इस तरह की घटनाओं ने पूरे उत्तर प्रदेश के 28 करोड़ लोगों को शर्मसार करने का काम किया है। मुख्यमंत्री को नैतिकता के आधार पर इस्तीफा देना चाहिए। अगर बहन बेटियों की असमत एक योगी तपस्वी मुख्यमंत्री नहीं बचा सकता है तो मुझको लगता है उसको गद्दी छोड़ देना चाहिए।